देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 76 में हमसे क्या पूछा गया है। A body of mass 2 kilogram and density 8000 kilogram per metre cube is completely immersed in a liquid of density 800 kilogram per metre cube. हमें यहाँ पे क्या निकालना है, फोर्स ऑफ buoyancy निकालनी है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हमें यहाँ पे बॉडी का मास कितना गिवन है, 2 किलोग्राम, और उसकी density यहाँ पे कितनी गिवन है, 8000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इसको हमने यहाँ पे क्या करा, पानी में पूरा डुबो दिया और उसकी density यहाँ पे कितनी थी, 800 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। अब हम यहाँ पे निकाल लेते हैं इसका फोर्स। तो यहाँ पे जो फोर्स ऑफ buoyancy होता है, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फोर्स ऑफ buoyancy. इसका मतलब यहाँ पे होता है कि उसने यहाँ पे कितना पानी डिस्प्लेस किया है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर होता है। क्या होता है हमारे यहाँ पे, वेट ऑफ डिस्प्लेस्ड वाटर के वहाँ पे उसने कितना पानी डिस्प्लेस किया। इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, मास मल्टीप्लाई ग्रेविटी होता है। तो मास का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, density of water multiply volume, और ग्रेविटी यहाँ पे पहले से ही तो यहाँ पे जी आ जाएगा। तो फोर्स ऑफ buoyancy का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, density of water multiply volume multiply gravity हो जाएगा। पर हमें यहाँ पे वॉल्यूम नहीं पता, तो हम यहाँ पे वॉल्यूम निकाल लेंगे। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, मास अपॉन density होता है। तो मास हमें यहाँ पे कितना गिवन था, 2 किलोग्राम गिवन था, एंड density ऑफ वाटर कितनी हो जाएगी, 8000 हो जाएगी। इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, टू वन जा टू एंड यहाँ पे कितना आ जाएगा, 4000 आ जाएगा। तो यहाँ पे इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, one upon four into ten की पावर थ्री। मैंने यहाँ पे क्या करा था, 1 और 4 को डिवाइड किया था और 10 की पावर 3 ऊपर जाएगी तो माइनस में हो जाएगी। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 0.25, ये ऊपर गया तो कितना हो गया, 10 की पावर माइनस थ्री, और जो यूनिट होगी वो हमारे किस में आएगी, मीटर क्यूब में। और आप चाहे तो इसको यहाँ पे लिख सकते हैं 2.5 इंटू टेन की power minus four metre cube. मैंने यहाँ पे क्या करा, एक पॉइंट आगे बढ़ा दिया, जिसकी वजह से इस पे नेगेटिव पे एक पावर और बढ़ जाएगी। तो density ऑफ वाटर हमारे यहाँ पे जिस लिक्विड में हमने डिवोई थी वो हमारे यहाँ पे कितनी रखी है, 800 किलोग्राम मीटर क्यूब रखी है। वॉल्यूम अभी हमने यहाँ पे कितना निकाला, 2.5 इंटू टेन की power minus four multiply gravity हमारे यहाँ पे कितनी हो जाएगी, 9.8 हो जाएगी। हमें यहाँ पे सिंपल क्या करना है, 2.5 को 9.8 से मल्टीप्लाई कर लेना है। तो मैं यहाँ पे साइड में कर लेता हूँ, लेफ्ट साइड कर लेते हैं इसको यहाँ पे। तो ये हमारा हो जाएगा 9.8 को किससे करना है, 2.5 से। एट फाइव जा फोर्टी का जीरो फोर कैरी गया, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव यहाँ पे फोर्टी नाइन आ जाएगा, एट टू जा सिक्सटीन का सिक्स वन कैरी गया, नाइन टू जा एटीन एंड नाइनटीन, जीरो नौ छः पंद्रह आ गया, एंड यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन एंड यहाँ पे आ जाएगा टू। तो यहाँ पे कितना आ गया, twenty four point five zero. तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ twenty four point five zero multiply ten की power minus four multiply eight hundred. अब हमें यहाँ पे क्या करना है, 24.50 को 800 से मल्टीप्लाई कर लेना है। इसको यहाँ पे थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, इस पे पॉइंट लगा है एंड 800 से मल्टीप्लाई करने पे इसका जो पॉइंट है वो रिमूव हो जाएगा। तो हमारे यहाँ पे बचेगा कितना, two four five zero multiply eight into ten की पावर माइनस फोर। इसका मतलब अब हम यहाँ पे सिंपल 8 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो वो हम यहाँ पे कर लेते हैं। 8 को 0 से करेंगे 0 आएगा, एट फाइव जब फोर्टी का जीरो फोर कैरी चला गया एट फोर ज़ा thirty two and thirty six, three carry चला गया, एट टू ज़ा सिक्सटीन एंड यहाँ पे आ जाएगा नाइनटीन, मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस फोर। अब यहाँ पे क्या माइनस फोर है, इसके बाद हमें यहाँ पे चार डिजिट बाद पॉइंट लगाना है, वन टू थ्री फोर। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन पॉइंट नाइन सिक्स न्यूटन आ जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पे क्या निकाल रहे थे, फोर्स निकाल रहे थे, फोर्स ऑफ buoyancy निकाल रहे थे। तो इसका फाइनल आंसर हमारा कितना आएगा, वन पॉइंट नाइन सिक्स न्यूटन। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।